ना कश्ट ना तकलिफ तो क्या मजा है जीने में और बड़े बड़े तुफान भी थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में नमस्का साथियों मैं राज कुमार आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने परिवार PVR स्टडी में बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सब को पढ़ा है कि रात के 10 बजे से आप पढ़ते हैं डीले यानी बीटी सिक मैथ और बिल्कुल जीरो लेबल से एकदम स्टेप बाई स्टेप बतलब समझे रहो ना आप सब कुछ सिखाया जाता है तो आप लोग आ गए हैं चलें फिर इसी कर्म में हम लोग बैटी थोड़ा लो है इस वज़ा से अगर थोड़ा देर के लिए आवाज म्यूट हो जाएगी तो कोई जाएगा नहीं भाग के पिछली क्लास में आप लोगों ने बहुत कुछ पढ़ा है थोड़ा सा आप दिमाग पीछे लेके जाए और यह बताएए मुझे इन दोनों में कौन बढ़ा है इन दोनों फ्रेक्शन में कौन बढ़ा है क्लास का समय है मंडे टूजडे और बिद्नेश डे रात के दस से दस पैतालिस तक वैसे ग्यार्ट वजी तक मान के चलिए ठीक है बाकी तीन दिन दिन रिवीजन होता है जी साथियों पिछली कलास में आपने बोडमास रूल पर था कल उसके पहले भी बोडमास रूल के कुछ कंसेप्ट सीखा था उसके पहले आपने भिन्न का LCM HCF पढ़ा था बहुत कुछ सीखा था दस हम लोगों को भी कुछ हद तक पढ़ लिया आप लोगों ने तो इस प्रस्न का जो सबसे पहला जबाद दिया है उनका नाम है नेहा मिस्रा जी नेहा जी बहुत-बहुत बधाई हो आपको आपने सबसे पहले बताया और नेहा बर्मा जी दूसरे न कर रहे हैं तो आएए आज क्या पढ़ना है क्या इसमें आप लोगों में से कोई इसका है बताएगा इन दोनों फ्रेक्शन का कोई है बताएगा हमें कोई है इसा इमांदार जो बता सके जल्ब करिए देर नहीं मैं आगे बढ़ता हूं आज कुछ नया सीखेंगे यह सब ख जोड़ घटाना गुड़ा भाग बताना पड़ेगा कि आप लोग कर लेंगे थोड़ा बताई देते हैं क्योंकि इसमें कुछ और भी है इसमें सबसे पहला जबाप प्रिया सुक्लक आया है सिल्पा केसरवानी दूसरे नंबर पर हैं गोबिन दयादो तीसरे पर हैं और व क्लेस यू आये चलिए यहां पर क्या लिखेंगे हम हल बिना कुष्चन के ही ठीक है अब टॉपिक इधर साइड में लिखते हैं क्या क्या सीखेंगे सबसे पहले हम क्या क्या सीखेंगे क्लीर तो दिख रहा है ना थिक है तो साथियों आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्या पढ़ने वाले पता है बताएंगे तब आप जानेंगे ना 10 हमलो 10 हमलो पढ़ेंगे 10 हमलो का जोट खटाना गुड़ा भाग इसके अलावा हम लोग ये भी पढ़ेंगे एक टॉपिक तो ये पढ़ेंगे एक ये पढ़ेंगे मीटर सेंटी मीटर हाँ और ये केजी से गराम में बदलना ये सब चीजें भी आपके इसी चेप्टर में सामिल है रैस्मी सिंग कल वाले एक कुश्चन करवा दीजिए रैस्मी जी आगे नहीं बढ़ पाएंगे हम लोग ठीक है आप जाके वीडियो चैनल पर पढ़ा है दो दिन पढ़ाया हूँ और कुछ अपनी कांपी किताब से भी रिवीजन करिए तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं डैसिमल की दस हमलों को इंगलिस में डैसिमल बोलते हैं सबसे पहले हम बात करेंगे जोड़ना की जैसे दिखिए अगर इसमें हम इनको जोड़ेंगे तो कितना आएगा आप मुझे बताएंगे कोई कोई ट्राई करेगा बहुत से ऐसे भी साथी हैं जो ट्राई करने वाले आवाज सही आ रही न सब लोगों को दिक्कत होगी तो बता दीजिएगा कि आवाज गड़बड है क्योंकि यह बैटरी लो है तो हो सकता यह गड़बड हो जाए दिब्यातिवारी को ही किवल दिक्कत हो रही बाकि किसी को नहीं तो ठीक है मतलब हमारी तरफ से कोई दिक्कत नहीं ठीक है चलो मैंने इसमें से जो भी पूछा आप लोगों ने बताया ठीक है अच्छी बात है इसके बारे में बाद में बात करेंगे मुझे यह बताईए कि यह 0.5 है यह 0.05 है तो इसका पहला option है कि यह दोनों क्या है जीरो पॉइंट 0.05 क्या यह दोनों बराबर है या बड़ा शोटा है कोई बताऊं बहुत इमांदारी से क्योंकि हम एकदम बेसिक से सिखाते हैं जिनको कुछ भी नहीं आता हमारी कोसी से उन्हें भी आए आईए देखिए मैं बताता हूं सपना राठोर जी ने बताया है बी नंबर आप्शन बहुत अच्छे सपना जी बेरी गुड एके साथियों आप लोग कलास को लाइक भी किया करिए बड़ी उमीद के साथ हम मेहनत करते हैं है ना सब कुछ छोड़ चाड़के तीन दिन एपली के सारी कलासें जो रात के 10 से 11 होती उन्हें मैं बंद कर देत है ना अपनी वाली अपने वाले को ही लियाों बास उतना ही बहुत है आप सब सिंगल है शिंगल चलंगे चलिए हले आई करतां के अब डोग कि यह बड़ा है वो च्छोटा है कुछ वहीं किसे लोग यह भी उता », नहीं तब लोग B वता रहे हैं ठीक है इन्हें में बहुत बढ़ा अंतर हैं जमीनस का अंतर है कुछ लोग कन्फ्यूज होते आं देख ये हैं कि इसको ऐसे भी लिख देंगे तब कोछ फरक नहें, पड़ेगा इसको ऐसे भी लिख देएंगे तब भी कोई फरक नहीं पड़ेंगे मतलब यह सब एक हैं ठीक है कहने का यह मतलब यहां से मैं यह बताना चाहता हूं कि कि किसी भी इस तरह की संख्या में अगर दस हमलों के बाद में कोई अंक है और उसके बाद फिर चाहे जितना जीरो लगा दीजिए अगर कोई अंक उसके दाहिनी साइड में जीरो के बाद नहीं है तो उस जीरो का कोई मतलब नहीं है लेकिन हाँ, एक चीज समझिए अगर यहाँ पर कोई गिंती आ जाए यहाँ पर वन आ गया मान लीजिए यहाँ पर वन आ गया यहाँ पर वन आ गया तो इन सब के मतलब बदल जाएंगे फिर फिर ये एक बराबर नहीं रहा जाएंगे फिर इन सब की मतलब बदल गए इन सब का जो हैसियत आउकात है ना उन सब बदल गई लेकिन अगर कोई गिंती नहीं है पीछे से तो इनकी कोई आउकात नहीं कुछ है नहीं क्रिफना मुरारी धाकड थोड़ा टाइम दीजिए ठीक है थोड़ा टाइम दीजिए ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं फिर इन दोनों को मैंने योग फल के लिए पूछा था क्योंकि हमारा टॉपिक चल रहा है दसमलों का पहले जोड़ना फिर घटाना और फिर गुड़ा और भाग तो थोड़ा स्वर बना के रखेंगे तो हम कुछ ऐसे भी टॉपिक बताएंगे जो आपको नहीं आता है वो सकता है अभी आपको ये सब आ रहा हो तो प्रजा नहीं आ रही होगी लेकिन अभी यहां पर बने रहिए अभी बहुत कुछ होने वाला है ये जो आपके बताएंगे कितना आएगा कुछ नंबर मान लीजिए दूसरा है बताएंगे जिनको आता है मैं इसको बताता हूँ देखे साथियों इसमें एक चीज देखना है जो मेन मुख के इसकी जड़ है उसको मैं बता देता हूँ पहले दी गई संख्या को ऐसे प्यार से मान सम्मान के साथ लिख लेते हैं फिर दसमलो जहां पर लगा है उसके जेश्ट नीचे लगाते हैं इस संख्या में दाहिनी साइड देखें तो एक जीरो है लिख दिया बाई साइड देखें तो एक पांच है इसको भी लिख दिया इनको प्यार से ऐसे उपर नीचे जो जिनकी आस पास होता है उसी में जोड देते है इसका जबाब दिया है उनका नाम है भाई अनूपम और्या ठीक है अनूपम जी बेरे गुड तो यह फाइप में जीरो एड करेंगे तो फाइप ही रहेगा दस हमलो के नीचे दस हमलो फाइप में जीरो तो फाइप यानि हम करें सकते हैं पाँच रूपया पचास पैसा अगर रूपया की द्रिष्ट से देखें तब ठीक है ओके चलिए आगे बढ़ते हैं तो यह सभी जानते हैं इसका मैंने जबाब पुछा था किसी ने बताया था किसी ने नहीं बताया था इसको भी हम कर लेंगे सबसे पहले हम पांच को लिखेंगे आप कहोगे भाया इनके अगल वगल तो दसामलो है इसमें तो है नहीं तो कैसे करेंगे देखिए एक बात मैं आपको बताओं बुरा नहीं मानियेगा बैसारम के साथ में बैसारम होना पड़ता है समझ रहो? कहते हैं दुष्ट के फार दुष्टता करनी चाहिए यह सब मैं कहें बता रहा हूँ आप कहेंगे यह कौन सी पढ़ाई की बात है क्योंकि इनके अगल वगल जिनको इसमें जुड़ना है उसमें दसामलो लगा है इसमें नहीं लगा है तो इसमें भी हम दसामलो लगा लेते हैं आपने देखा होगा मोधी जी पंजाब जाते हैं तो पगड़ी बांध के हां मतलब कि सिखों के बीच में उनके जैसे हो जाते हैं ना यूपी के आवध्या हमारे ग्री जनपत सुल्तानपूर आये थे तोहां पर आवधी बोल रहे थे कि सुल्तानपूर की पबत्र दर्ती पर हम आवन बानी कई से कई से हम तो थोड़ा बहुत सुने हैं कहने का मतलब समझिए कि जैसे देखा है बेस वैसे बदलना चाहिए तो यहां पर क्या करेंगे दसामल बढ़ा के जीरो जीरो बढ़ा सकते हैं जितना भी जीरो की जरूर कि से कितनी बटते उतनी अप लगा सकते हैं लेकिन द्यान रहें सिर्फ 0 ही लगा सकते हैं और कोई दूसरी गिंती नहीं लगा सकते नहीं सब्स जर्य कि ढूंडों के बाद 1 आज़ी एसको लिखेंगे दासाम लो की निचे डाई साइड फाइप है टो फाइप बाइपी घॉत इर निचे डाई साम लो के नीचे अताम लो ऐसे इनको सुसोबित करते हैं नीचे उपर एक चीज का ध्यान रखते हैं कि सिर्फ दसमलो के नीचे दसमलो रहेगा बस सिर्फ दसमलो के नीचे दसमलो रहेगा दसमलो कहीं इधर का उधर नहीं होना चाहिए आवाज तो हमारी आ रही ना गड़बड़ा जाएगा तो बता दीजिएगा चलिए ठीक है अब देखिए 5 के उपर कुछ नहीं है तो इसमें एक 0 बढ़ा लेंगे जहां जगा खाली वहां हम सुनना लिख सकते हैं आप 5 में 0 0 जोड़ेंगे 5ी रहेगा यहां भी 5 ही रहेगा दसंबलो के निचे दसंबलो सभी सुनना में 5 जोड़ेंगेEMA अब हम बात करेंगे गुड़ा की ठीक है जैसे जोडते हैं वैसे घटाते भी हैं इसमें कुछ अलग नहीं है जैसे आप लोगों को घटाना अगर आता है तो आप घटा लेंगे है न यह अलग है इसलिए इसे बताना है दसमलों का गुड़ा देखिए अब मुझे बताईए आप लोग इनका सबका मल्टिपल करेंगे कितना आएगा जरा सोच के बताईए मैं थोड़ा मारकर में से आई भर लेता हूँ गोबिंद जी इस भाग भाग क्या बोलते हैं भागम भाग बड़ी जिन्दगी में ना टाइम नहीं है ठीक है आपको लगता होगा कि हम यहीं प्या के नो टंकी करते हैं बस लेकिन हमारी जिन्दगी में अपने परिवार और बीबी बच्चों के लिए भी टाइम नहीं है अरे वो स्वारी बीबी बच्चे तो है नहीं देखो साधी बदी नहीं हुई वो तो ऐसे निकल गया लोगों की देखा लेकिन कायने का मतलब यह है कि यहां तक जल्दी फोन ओन भी नहीं हो पाता घर पर वी चार-चार सब्ता वी जाते हैं दिन नहीं तो अब सुबा कलास लीजिए साम को लीजिए रात में लीजिए यह नहीं हो सकता है अपता में सिर्फ तीन दिन हो सकता है निकाला अपनी लाइफ से टाइम तीन दिन का बस हाँ बाकी आप PBR Study App में आ करके साथो दिन देख सकते हैं क्योंकि अपली केसन की कलास हर दिन चलती है आईए चलिए आप क्या करेंगे इनको हमें हल करना इसका जबाब किसने बताया सबसे पहले तो उनका नाम है छभी गुपता छभी गुपता कृफना कुमारी और सपना आठोर और नेहा बर्मा इंब देखिए इसमें हमें काम करते हैं पहले तारी गिंती वरस लिख लेते हैं जैसे विराती हैं बीना दस हम्लों के उसका गुड़ा कर लेते हैं तो हम इसको कहीं साइड में कर लेंगे 5 टाइप इंटू इसमें 1 है इंटू इसमें 72 है इनका बीना दसमलो के पहले गुड़ा कर लेंगे तो 5 एकम 5 और 5 जूना 10 का 0 हासिल एक और 5 सते 35 एक 36 360 आएगा बीना दसमलो के तो 360 ऐसे लिखेंगे आगे पीछे जगा होनी चाहिए भाईया यहाँ पर देखिए तीन अंक पर दसमलो है यहाँ पर देखिए चार अंक पर दसमलो है है न तो जितने जितने अंक पर दसमलो है जैसे यहां पर तीन था और यहां पर एक अंक इनकों जोड़ लेते हैं सभी अंकों को चार हुआ यानि हमें इसमें चार अंक पर दसंबलो लगाना है step by step समझेंगे तो समझ में आएगा मैं सब detail में बताऊंगा तो हमारे पास तीनी अंक है चार अंक तो है नहीं तो हमें एक जीरो बढ़ा लेते हैं लेकिन ध्यान रहे वो जीरो हम संख्या के बाई तरफ ही बढ़ाएंगे दाईनी तरफ नहीं यहां पर लगा देंगे दसंबलो होगे अब असांसर हो गया और इसके पहले भी इसकी पूरती के लिए जीरो लगा देते हैं समझ में आया इसके बाद में कुछ लोग जीरो लगाएंना लगाएं यह तब ही सही यहँ लेकिन यह जीरो हम नहीं हटा सकते हैं याद रहें यह जीरो हम नहीं हटा हगते हैं हाह इसके बाद में हम और बहुत साराet दो लगा दें तब ही साहिज क्योंकि कोई संख्यापा है अगर दसमलों के बाद में है मतलब नमबर है और फिर 000 है कोई नमबर नहीं है तो ऐसा है कई ओनु का कोई मतलब नहीं होता है ठीक है एमी मीडियम के लिए इंगलीस में सिखाईए अच्छा इंगलीस वालों की कलास के लिए आपको अलग से पढ़ना पड़ेगा क्या नाम है इनका इंगलीस वाले क्योंकि यहां पे सब देशी लड़के-लड़किया होते हैं इंडिया के इनको इंगलीस-उंगलीस आती नहीं बस इंगलीस उतने तक आती है हाउ आर्यू वाट अर्यू डूइंग उसके बाद और हो पड़ाई लिखाई ठीक चलत भाइक नहीं है है इना इतना आती है चलिए उसी में से हम भी हैं इसलिए इंगलीस में नहीं बोल रहे हैं तो चलिए 2.23 x 0.007 इसका कितना आएगा बत फोड़ा टॉड़ा टॉड़ा माजा नहीं आरे मैं देख आरहा हूं यह रही ह는 बताईएगा कि हान ऐस्कान जी यह की तो तुरंद बता दीजिएगा संप्सक्तार्ये कि ने अन्यारे बदलिये इसको क्योंकि हम भी चाहते हैं जिसमें आपको मजा आए हम उप है हम अ on a tem जी को दच्षीना से काम बर मरे चाह कन्या उन्हें कि नहीं कहा हुआ तो आप लोग दच्षीना तो दे नहीं रहें फिर भी जो भी यह आए देखिए एक और क्या बताने वाले थे मिधर साइड में आई यह इसको तो आप लोग कर लेंगे यह कड़ा बड़ा यह कन्फ्यूजन करने वाला होता है यह यह भाई रुक जा ठीक है नहा बर्मा जी का अंसर आ गया बहुत अच्छे नहा जी बेरी गुट बेरी गुट 0.25 x 0.005 अच्छा यह जो मैंने बढ़का वाला लिखा इसका कितना आएगा कोई बताएगा मज़ा आ रहा है अभी बहुत मज़ा आने वाला है आईए देखते रहिए बस तो इसको मैं बता देता हूं ध्यान दीजिए सबसे पहले मैंने आपको बताया था कि अपनी सांसे तेजी से खीचना है और फिर रोग के रखना है और नंबर को अलग लेना है बीना दस हम लोग के ठीक है और फिर यह नंबर इसमें 7 है इसमें 2-3 है इनका अलग से गुड़ा कर लेना है सेबन थ्रीजा बाई साथ रिक्यकाइस यानि सेबन थ्रीजा 21 करी आया टू और सेबन टूजा 14 14 टू 16 और सेबन टूजा 14 141 15 पता नहीं सही है गलत है इंगलीस तो मुझे थोड़ा थोड़ा आने लगी साथ दूजा 14 14 टू 16 और साथ दूजा 14 15 टूजा थाया यहां तो मुझे थोड़ा समझें यह तीन अंक पर दसम्वलों है इसे लिखिये यहां पर दो अंक पर दसम्वलों है इसे भी लिखिये फाइनल में पांच अंक पर यहां पर दसमलो लगेगा हमारे पास में सिर्फ चारी अंक है एक जीरो बढ़ा लेंगे यहां पर दसमलो लगा देंगे बस हो गया एक जीरो इसके आगे अपने आप फ्री में लिख देते हैं चलिए चापते चलिए फटा फट लिखते चलिए और इससे ओब जाईएगा तो बता दीजिएगा इसे बंद कर दीजिए अब चलिए इस पर बढ़ते हैं यहां पर क्या करेंगे प्यारे साथियों सबसे पहले जितने भी डिजिट दिये गए उनका मर्टीपल कर लेंगे बीना दस हम लो के और उसके बाद फिर दस हम लो आला कितने लोग चाहते हैं कि इस टॉपिक को बदल दिया जाए कुछ और पढ़ाया जाए अगर हां तो आप वाई लिखके कमेंट करें वाई फार एलो और अगर नहीं तो यन लिखके कमेंट करें यन फार नानी कि कि कुछ रहे हो अचलो इधर आजाओ इसमें देखिए वान है फिर इसमें टू है फिर अगले में 2 फाइफ है फिर अगले में 5 इन सब का क्या करना मैं मल्टीपल करना है कि अच्छा इस टापिक को बदल दिया जाए बहुत से लोग चाहते हैं मतलब दिल में है लेकिन बोल नहीं पा रहे हैं अच्छा अच्छा ठीक है तो मैं इसको भी नहीं करूंगा तो यहीं चाहता था कि अच्छा था कि इसे कितनी जल्दी बदला जाया चलिए वो तो मैं थोड़ा लाट सरम के मारा बता रहा था कि बाद में लोग चिलाएंगे कि आप बताए नहीं बताए नहीं हां चलिए ठीक है देखो अब लोग बोलने लगे चलिए भाईया इस देश में बहुमत वालों की सरकार बन जाती है यहां पर तो तो 200 लोग ही है आईए ठीक है अब टॉपिक यह चलेगा इसे क्या बोलते हैं कनवरजन या कनवर्शेशन तो कुछ अलग होता हमें लगता है कनवरजन ही बोलते हैं फिलहाल अब मुझे नही यह एक रूपया अजीब टाइप का नहीं बनाई है एक मिनट इदर देखिए एक रूपया कितना पैसा होता भाईया इसमें जानते हैं झाल झाल करते हैं झाल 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 अब आ गई आवाज दिखे इसकी बैटरी खतम हो जाती है और यह confusion थोड़ा हो गया यह बैटरी चेंज हो गई इसी में पहले की जो खतम वाली थी नई वाली दोनों एक में उलज गई एके color की थी एके model था मैं confusion हो गया थोड़ा देर के लिए फिलहाल इसको मैं अलग रख ल अच्छा ठीक है अरिचा कुछ वहां नहीं आ रही आवाज आ रही थीक है तो यह टॉपिक हम जो ले करके आए हैं इसमें आपको कुछ बाते बताएंगे और कुछ नहीं भी बताएंगे आए देखिए हमने पूछा था एक लीटर में कितना ml होता है तो यह कितना होता भया है एक लीटर में एक हजार एमेल होता है एक मीटर में कितना सेंटी मीटर होता है तो सो सेंटी मीटर होता है एक केजी में एक हजार गराम होता है और का का होता है एक किलो मीटर में एक हजार मीटर होता है लेकिन आप कहेंगे यह सब याद कैसे होगा है न ऐसा कुछ है न आप लोगों के दिल में आ रहा होगा कि आखिर यह सब याद कैसे होगा इतनी बड़ी कानी है न भई राकेश सर के पडोसी को बलक कर दीजिए क्योंकि यह बहुत परिसान है इनको जल्दी बलक करिए जल्दी करिए आप लोग क्या कर रहे हैं जो फालतु का कमेंट करे उसे बलक करिए तो अब हम आपको बताते हैं कि आप याद कैसे करेंगे कुछ यहाँ पर इस्पेसल चीज दिखाने वाले हैं मत इस्थाइए याद है वह दो कि इसी नोटेर्ज आपको बताना पड़ेगा अगर याद है तो चले हम लोग कुछ कुछन करते हैं फिर कि याद है बतहूं यह हाँ नहीं नहीं आदर तो सुन लीजिए थोड़ा सबर करिये सब्र कफल कभी-कभी मीठा भी हो जाता है याद है ठीक है नहीं बताऊंगा नहीं बताऊंगा चलो टेंसन मतलो लगबख लोग बोल रहें याद है ठीक है मैं खुद नहीं udah ना चाहता हूँ आइए चलिए ठीक है अभी देखेंगे जब कुछ लोग चट पटाएंगे तब बताएंगे आए देखिए हाँ तो मैं कुईस्चन यह कर रहा हूं आप लोग मुझे यह बताईए कि साथ किलो मीटर में अभी जरूरत महसूस होगी तब कितना मीटर अभी इतने नहीं बात रुकेगी एक और बताईए एक और बताईए 0.8 ml में कितना लीटर बताईए जबाब दीजिए इसको मैं कुईस्चन नंबर मान लेते हैं 10 लिख देता हूं इसको 11 तो आपने लोग कुईस्चन नंबर डालके जबाब दीजिएगा मैं बताऊंगा एक एक थोड़ा सबर बना के रखिए अधिती सिंग सेबन थाउजन बता रही ठीक है गोबिंद यादो जी बिल्कुल सही है प्रिया सुकला नहीं बता दीजिए अच्छा बताईएंगे अभी सबर बना के रखिए इसका जबाब दीजिए कितना आएगा 0.8 ml में कितना लीटर और एक और बताईए जो लोग कह रहे हैं कि हमें आता है मैं उन्हीं से बिसेस रूप से पूछना चाहता हूं अभी जब आप सरेंडर कर देंगे खान नहीं आता तब मैं बताऊंगा जो मैं बताना चाहता था आईए देखिए दस डेसी लीटर में कितना लीटर बताईए बारा नंबर का जबाब दीजिए दफ डेखिए लीटर में कितना लीटर यह सब पूछा गया है बताईए जबाब दीजिए कुष्चन एक्ठी लिख लिजिए और बड़ा मज़ेदार है एक्ठी लिखिए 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 मैं अभी पूछता हूं फिर आप लोग बताईए तब फिर मैं आगे बढ़ूंगा ना कि दस वाले का सेबन थाउजंड नहीं हम इस राइस का बतारी जिरो पॉइंट जिरो एट वगरा वगरा ठीक है कुश्चन सुनते जाईए थोड़ा सासेरों के रखिए दिल थाम के रखिए अभी इंप्वार्टेंट वाले मिलेंगे आईए हाँ तो यह है कि पांच मीटर से तीन सो सेंटी मीटर घट आईए है कुश्चन नंबर के साथ जबाब दीजिएगा यह आपके परिक्षा में पूछा गया था दोजार सतरा में पांच मीटर से तीन सो सेंटी मीटर आप कैसे घट आएंगे अस्वनी कुमार ठीक है अस्वनी बहुत अच्छे बारा नंबर का कोई जबाब दिया कृफणा उसके बाद के लिखा आई नोंने यह के पता नहीं का है लिखे हैं कुमारी हैं कि कुमार हैं इसी में कन्फ्यूजन है क्योंकि आजकल तो सब एक दूसरे का नाम रख लेते हैं हां नाम भी रख लेते हैं कपड़ा भी पहिन लेते हैं वही अदली बदली कर लेते हैं अगला कन्फ्यूज हो जाता है है कौन यह चलिए फिलहाल अब हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट वाली अधिती सिंग बता रहे हैं दो सो यह भाया यह सब जाग रहें कि सो रहें इसका जो दो सो बता रहा है ना उसका पूरा गलत है जो इसका दो सो बताया होगा उसका दो सो पर्fahrण गलत है आप कहेंगे हिए यही तो मुसीबत हैं जो आप पड़ना नहीं चाहते हो क्योंकि मैं बताना चाहता हूं तो कहते हो नहीं नहीं मुझे आ रहा है मत बताओ मत बताओ ठीक है और कोई बताएगा इसका जब आप किलियर करिए तेरा नंबर फिर आगे बढ़ें हैपी किचन बेथ रिंकू 4.700 चचा जीरो जीरो चाहे तुम बीस बार लगा दो क्या मतलब है तेरा नंबर का 5700 इतना 5700 लीटर या मीटर या सेंटी मीटर किसमें याद रखिएगा अगर उत्तर में आप मातरक नहीं लगाते हैं तो आपका अंसर गलत है बई दुकान पे गयो सबजी के बोल दो कि दू लीटर आलू दे दो तो दुकान दरवाल आया है तो तुम्हें देखे गया तो कहएगा मैं कितना वेवकूप हूं मेरी दुकान पे आया तो मातरक बताना जरूरी है आईए इस पर बात करते हैं इसको इसको तो फिलहाल detail है बताना पड़ेगा आपको कि इसको बात करते हैं कि देखिए आप सभी करो कि याद है तो कोई बात ही नहीं जैसे एक लीटर में 1000 यम्यल होता ना भया वहिसे एक यम्यल में न एक बटा 1000 लीटर होता है ठीक है तो एक यम्यल में एक बटा एक हजार लीटर होता है तो हम कहेंगे कि 0.8 यमेल में क्या हो जाएगा 0.8 इंटु 1 अपान 1000 लीटर इसको हल करेंगे ठीक है गोबिन्द याद हो ठीक है कोशिस करते रहिए कोशिस करते रहिए यह बहुत काठिन नहीं है लेकिन जो लोग मैट्स नहीं पढ़ें उनके लिए है कठिन उनके लिए ना यह बहुत कठिन है इसवर की प्राप्ति के बराबर कठिन है आईए देखिए तो यह 0.8 अपान यह हो जाएगा 1000 वह यह यहाँ पर दसामलों लगा है आपको पता है न का कुछ पता है कि नहीं है पता तो आईए इदर इसको हम दो तरीके से कर सकते हैं पहला तरीका है कि हम इसको आठ बटा 10 लिख सकते हैं कितने को बढ़की लाइन खीच के इसको 1000 लिख सकते हैं इसके नीचे एक छिपा सकते हैं इस तरह से हम बहरे का बहरे अंदर का अंदर गुडा कर सकते हैं तो यह 8 बटा दस हजार हो जाएगा चार-जीरो हो जाएगा मतलब 0.008 चार अंक पर दसंबलो हो जाएगा और यह कहा हो जाएगा लीटर क्या हो जाएगा लीटर क्योंकि यह 800 ml था 800 ml में कितना लीटर इतना लीटर ना कुछ गलत हो रहा है कि सभी हो रहा भाई यह हाँ अच्छा हम लोग इसको देख लेते हैं चाहिए गलत है इसको किनारी रखिए एक और आपको बताते हैं अभी सब क्लियर हो जाएगा दूद का दूद पानी का पानी हो जया जिसको कंफुजन है यह हमें पता है किसके बारे में हम लोग कुछ नहीं जानते नकिए Speaking इसको बिना 10 हमलों में बदले हैं अगर हम लोग लिखेंगे तो ज़्यादा समझ में आएगा 10 हमलों में बदल देते हैं तो यह गड़बड आ जाता है क्योंकि फिर उसी रूप में आ जा रहा है जैसे देखिए अगर हम बोलें कि 0.5 लीटर एमेल में कि आधा लीटर में पांस एमेल होता है कि एक लीटर में एक हजार एमेल होता है कि इसको दो से काटिये कि यह चार से भी कट जायेगा क्या ई चार दूए आठ ए सब्सक्रास से कटेगा चार दूना कि शॅप गळैद आफ है और कि अच चारफ पंचे बीस जीरो जीरो 121 2 2 एक कम डो यह बड़ा सुपचास नो थीक है लकीर का फिकीर बन रहे हैए सर और यह नहीं पता है कि सर ने ही गलत लिखा है अच्छा अच्छा यह मतलब गलत नहीं सही है सबाइए इधर बताते हैं जो देखिए एक स्टेप आगे जो दस हमलों में बदल दिया इसका मतलब वो गलत थोड़ी था दस हमलों में आप बदल सकते हैं मैं पूछ इफ लिए रहा हूं कि कितने लोग जाग रहें कितने लोग सो रहें हो सकता मैंने गलत भी लिखा हूं तो कौन बड़ी बात है लेकिन हाँ आभी जाना नहीं नहीं तो इसी में कन्फ्यूज हो जाओगे बर पूरूब करके दिखा आउंगा गलत है कि सही हमारे साथ बने रही है हम आये देखिए ठीक है 0.5 ml में कितना लीटर वह भी सही था जो लिखा था वह गलत नहीं था दसामलों में बदला था तो गड़बर नहीं था जो लोग को पी कन्फ्यूज है तो इतना आएगा इतना नहीं उतना भी सही है ल यहां पर देखो एक अंक पर दस हमलो यहां पर चार अंक पर दस हमलो आ रहा था ठीक है आए देखिए अब इसको हम लोग जानते हैं पहले से न कि 0.5 ml का मतलब आधा लीटर जानते हैं न एक बटा दू लीटर न जानते हैं देखिए मैंने अभी आपको बताया कि एक मेल है ना तो एक माल में 1 बटा 1 हजार का लीटर इस लिए 0.5 ml में हम ऐसे इसको करेंगे हां इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं बहुति पर एक लीटर में एक हजार एम्ल मतलब मिललीलीटर तो इफ लिए एक मेल में एक बटा है खजाल लीटर इसको ऐसे गुड़ा करेंगी जो मैंने लगाया था वो भी शाही गलत नहीं है ये भी सहय ये देखो 0.5 को हम क्या लिख सकते हैं 5 बटा 10 लिख सकते हैं कोई दिक्कत नहीं न किसी को इसे 5 बटा 10 लिखेंगे नीचे ये 1000 लिखेंगे फिर से बैसे ही गुड़ा हो जाएगा तो ये आ जाएगा 5 अपान ये 10,000 अब देखिए चाहे तो इसको आप काट दीजिए और चाहे अच्छा ठीक है कुछ और बताईए आप लोग खुश्रीन खान फोर समेस्टर का पीवियार स्टडी एप में उपलब्ध है तो इसे आप लोग और ज्यादा सिंप्लिफाई करेंगे तो पांच एकम पांच पांच दूना दस एक बटा दो हजार आएगा ठीक है वान अपा क्या होगा चार अंग पर दस हमलों लग जाएगा एक और बताईए आप लोग हाँ यह तुम्हें बताया ही नहीं एक और पूछा था था ना भी इसके पहले उसी तरह का यह बताईए कि पांच मीटर से कि दो सो सेंटी मीटर घटाएंगे तो कितना आएगा उसके बाद उस पे चलते हैं बताईए जल्दी करिए हटा-फट बताईए अभी तक हम लोगों ने इसको पढ़ लिया ना कि लीटर में कितना लीटर होता है मतलब यह मेल में ना लीटर में नहीं हाँ ठीक है चलो इसको बताईए फिर आगे बढ़ते हैं चले इसको बताईए फटा-फट फटा-फट जल्दी करिए चले इसको बताते हैं देखिए अभी तक जो हम लोगों ने किया जिन लोगों को कंफ्यूजन है उन्हें बता दें कि वह कुछ गढ़बर नहीं सब सही है बस थोड़ा यह लंबा हो जा रहा था चुकि इसको मैं बहुत छोटी मात्रा में ले ले रहा था वैसे भी वह छोटा है जो ml है वो लीटर का एक हचारवा भाग वैसे ही है लेकिन हम इसको भी दस हमलों में कर ले रहे थे इसलिए बहुत छोटा हो जा रहा था ठीक है तो कुछ लोगों को जो कंफ्यूजन हो रही थी वह गढ़बर नहीं था भाई यह किर्फना मुरारी को बलक करिये तो इनको नंबर चाहिए सब लोग अपना नंबर डालो यह नंबर ले ले बस इनकी जिन्दगी का इतना उद्देश है चलिए इसको बताते हैं इस टॉपिक पर बात करते हैं उसके बाद फिर इसको भी चेंज करके आगे बढ़ेंगे यह जो भी मैंने बताये सब सही है 100% इसमें कोई प्राव्लम नहीं है बहुत ज्यादा छोटी नंबर हो जा रही थी इसलिए कि तसमलों में कई गुना पीछे चली जा रही थी इसमें आपको एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट यह बताना है कि देखिए जिस भी रासी को जिसमें से घटानी है यह ध्यान रहे कि दोनों सेम इकाई में होनी चाहिए ठीक है मैंने बताया था ना इसके पहली कलास में कि चुहे से चुहे ही पैदा होते हैं बिल्ली से बिल्ली होते हैं कभी चुहे से बिल्ली नहीं पैदा होती तो वैसे इसमें कुछ यह है क्या इसमें कुछ यह है जो मैं बताने वाला हूँ कि इनको पहले एक ही रासी में बदलेंगे जैसे यह मीटर में है इसको भी या तो मीटर में बदल दें या फिर इसको सेंटी मीटर में बदलना आसान है एक मीटर में तो सेंटी मीटर तो पांच मीटर में पांच सो सेंटी मीटर माइनस ये दो सो सेंटी मीटर फाइनल में तीन सो सेंटी मीटर लिखें तो ये सही है लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं सही है इसमें और भी कुछ सही है आईए मैं बताता हूँ वो क्या सही है लेकिए एक मीटर में सो सेंटी मीटर तो एक सेंटी मीटर में एक बटा सो मीटर भी होता है तो भाया हो 200 सेंटी मीटर में 200 बटा सो 200 बटा सो मतलब 2 मीटर कितना 2 मीटर न तो हम इसे ऐसे भी कह सकते हैं 5 मीटर माइनस 2 इक्वल 3 मीटर ये दोनों सही है ये भी सही है 300 सेंटी मीटर भी सही है या फिर हम 3 मीटर लिखें तो ये भी सही है बताइए सभी को समझ में आया नेहा बर्मा नरेश गोबिंद मीट यूपी पुलिस की तैयारी आप पी बियार स्टडी एप डाउनलोड करके उसमें जाके देख सकती है ठीक है एप्लिकेशन में आपको पूरा सम्मी लेगा हम आगे बढ़े ठीक है ओके यह हो गया तो आप लोग इस तरह के और भी बहुत सारे सवाल कर लेंगे जैसे एक मैं अगर आपको और बताऊं तो वो बताईए मुझे जैसे यह बताईए आठ मीटर इसमें से आप घटाएंगे तीन डेसी मीटर इसमेंगे बताईए तीन डेसी मीटर घटा के मुझे बताईए कितना आएगा फटा फट बताईए जल्दी करिए देखे यह थोड़ा बड़ा हो सकता है क्योंकि डेसी मीटर के बारे में आपने सुना नहीं होगा जल्दी करिए बताईए डेसी मीटर वाला बताईए कितना आएगा कोई बताईगा और साथ में मात्रक जरूर लगा के लिखना मात्रक जरूर लगा के लिखना मैं जो बताना चाहता था मैं बताके ही जाओंगा क्योंकि तुम लोग पढ़ो भाई यह ना पढ़ो लेकिन मेरा फर्ज है क्योंकि कुछ लोग हमारे ही भरोसे बैठे हैं तो मुझे उनको बताना पढ़ेगा रेस्मी सिंग तीन सो था जो था वो अलग है उसको जाने दीजिए मैं ये बताना चाहता हूं मिली सेंटी डेसी मीटर और देका हेक्टो किलो मीटर ये आपको याद रखना है गाने की तरह इनको गुनगुनाते रखना है यहीं से आपका सब मिल जाएगा सब जो चाहते हो अरे मतलब जिन्दगी में जो चाहते हो वो सब नहीं मिलेगा लेकिन हाँ इससे समधित सम मिल जाएगा मीटर की जगह पर आप लीटर भी कर सकते हैं मिली सेंटी डेसी ग्राम भी कर सकते हैं अगर ग्राम वाला है तो यहां पर आप यह किलो मीटर है तो किलो लीटर कर सकते हैं जरुरत के अकॉर्डिंग और यहां पर किलो गराम भी कर सकते हैं आप समझेए मैं आपको क्या बताने वाला हूँ देखिए यह आपका में पॉइंट है यह में लाइन है अगर इसके उपर का कोई निकालना है आपको तो आप गुड़ा करके प्राप्त करेंगे इसके नीचे का निकालना है तो भाग करके ठीक है क्रिफना मुरारी बेटा बलक करें तुम्हें क्या हां जो इस नंबर से तुम्हारा कमेंट आ रही है भी बलक करवा दें का चाहते हो पढ़ लो चुप चाप भाइए फाल तुम्हेंट करें देने फिर से बलक करिए आए देखें आप क्या बात हो रही थी अब बताईए अगर हम पूछें कि एक डेसी मीटर में कितना मीटर जल्दी बताईए एक डेसी मीटर में कितना मीटर हम फटा फट बताऊ ये एक डेसी मीटर में कितना मीटर में तरीका बताऊँगा अभी थोड़ा सा रुख जाईए और एक हेक्टो मीटर जिन लोगों को आता था आप उनकी हेकरी निकल रही है एक हेक्टो मीटर में कितना किलो मीटर लेखिए मैं system आपको सिखा दूँ उसके बार आप जाएए system शिखा दूँ बस देखिए मैं ये बताने वाला था की जहाँ पर हमसे पूछा गया है मतलब किसमे से किसमे बदलना ये देखना है दीखिए daysi meter से मीटर में बदला गया है यानि यह decimeter है यह meter है यह दोनों आपस में सटे हुए हैं लेकिन उपर वाले पद से नीचे वाले पद में बदलना है ठीक है तो हमेशा क्या करेंगे भाग होता है हमेशा भाग करेंगे किस से बता रहा हूं जैसे हमें एक decimeter से मीटर में बदलना है तो हम क्या करेंगे जो लोग 10-10 बता रहें उनका गलत है जो लोग 10-10 बता रहें उनका गलत है अगर हम कहें कि एक मीटर में कितना किलो मीटर बोलो थो खाँगे 1,000 किलो मीटर का नहीं एक मीटर में एक बटा Mike एक हजार किलो मीटर तो उसी तरह से 2 सी में एक बटा और फिर जैस सबस्दा उनका जैस्डमें में आग एक जीरो लगाए याद अगर जेश्ट बगल में है थे एक जीरो अगर सेंटी मीटर से पूछा गया होता तो आप दो जीरो लगा थे ठीक है तो यह कितना वह जाएगा मीटर यानि फाइनल में हम कह सकते हैं 0.1 मीटर समझ रहना अभी थोड़ा समझ जाएंगे अगर टाइम देंगे तो जो लोग दिल से देख रहे होंगे उन्हें इसमें बहुत कुछ मिलेगा उम्मीद से जादा मिलेगा देखते रहिए यह तो डेसी मीटर हो गया अगर हम कहें कि एक सेंटी मीटर में कितना मीटर बताईए अब ध्यान दीजिएगा हमें सेंटी मीटर से मीटर में बदलना है यानि यहां से अगर हम गिनना सुरू करें एक दो एक दो यानि दो इस्टेप चलने के बाद तीसरे पर यह मिल रहा है दो इस्टेप पार हो रहा है न वहां पर देखो एक दो आता ही नहीं था वही मिल जाता था एक एस्टेप होता था इसलिए एक जिरो लगता था यहां पर हैं तो हमने यहां से शुरू किया तो सेंटिमीटर हो गया एक डेसी मिटर दो और फिर यह मेटर में बदलना ही है तो लिकेंगे एक यह सेंटिमीटर रिकवल वन अपन दो हो रहा था तो जो जीरो दो जीरो 0.01 क्या मीटर यानि एक सेंटी मीटर में 0.01 मीटर समझ में आया यानि कहने का हमारा ये मतलब था कि अगर कोई रासी छोटी है उसे बड़ी रासी में बदलना है तो हमें इसा भाग देना होगा चोटी रासी से बड़ी रासी में बदलनेंगे तो भाग देना होगा अगर बड़ी रासी से छोटी रासी में बदलनेंगे तो गुड़ा करना होगा सीदी सी बात है कहोगे छोटा बड़ा कौन है भाईया ये चाचा सबसे बड़े हैं यह सबसे बड़े हैं ठीक है इनके ऊपर जो है हेक्टो मीटर यह इन से थोड़ा छोटे हैं और यह इन से और छोटे हैं और इन से यह और छोटे हैं सबसे छोटे यह हैं मिली वाले सबसे बड़े हैं किलो वाले बस इतना आप जानके चलिए इनी सातों के बीच यह दोड़त एक दो हम दो इस्टेप आगे बढ़ रहे हैं लेकिन हमें नीचे से उपर जाना है नीचे से उपर जाना है तो हम क्या लिखेंगे 1 मीटर बराबर जैसे यहां 1 अपान 1 करके 0 बढ़ाते थे ना इसमें ऐसा नहीं होगा इसमें अगर नीचे से उपर जा रहें तो वन अपान जिरो नहीं करेंगे डारेक्टली 0 बढ़ाएंगे यानि 1 मीटर में 100 सेंटीमेटर समझ में आया ना इस तरह से इसे समझ के चलना है अब आप लोग मुझे इसको देख के बता दीजिए कि एक हेक्टोमीटर में कितना सेंटीमीटर सबसे पहले जो बताएगा हम जान लेंगे उसे समझ में आ गया बताई एक हेक्टो मीटर में कितना सेंटिमीटर जल्दी करिए मीत मीत जी सब फिरी है सब मेरी जिंदगी भी फिरी है बताई चलिए सब फिरी है यह हो गया कोई बताएगा निमन नेहा बर्मा बिल्कुल गलत बिल्कुल गलत प्रियंका कुमारी मानबेंद सिंग प्रियंका आपका भी गलत है मानबेंदर जी का समझना पड़ेगा इन्होंने बहुत सारे जीरो लगाए है ठीक है और कोई नीमन देखे इफिल यह बोल राता नहीं आता है परिक्षा में यही होता है आस्मान में तीर मार सकता हूँ परिक्षा होती तब पता चलता है कि मैं तो पेड़ से आम भी नहीं तोड़ सकता हूँ आईए बताता हूँ देखे हमें हेक्टो मीटर पे चलना है यहां तक आना बिट्टा है यहां तक आना बाबू भाईया यहां तक आना है हम यहीं से गिनना शुरू करेंगे या तो फिर यहां से गिने यहां तक आएं लेकिन हम यहां से चलेंगे चलिए एक दो तीन चार इसको नहीं गिनेंगे याद रखना एक दो तीन चार हम चारी स्टेप पार करके आगे गए हैं न तो हम लिखेंगे एक हेक्टो बराबर एक के बाद में चार जीरो लगा देंगे बस ये अंसर हुआ दस हजार सेंटीमीटर होगा एक हेक्टो मीटर में दस हजार सेंटीमीटर बताईए जल्दी करिए अच्छा तो आप इतने खतरनाक है मैंने रिपलाई दे दिया वाकि आज तक कोई टीचर आपको रिपलाई नहीं किया था मुझे नहीं पता था नहीं तो मैंने बोलता फिर भी हो गया तो चले आप लोग कर लोगे मुझे पूरा उमीद है कि आप सब कुछ कर लोगे तो एक ठियाओर बता दो फिर इसे में लगे हाथ इसी में लगे हाथ एक ठियाओर बता दो फिर चलें खतम करें कि एक किलो मीटर में कितना मिली मीटर एक किलो मीटर में कितना मिली मीटर पताईए जल्दी करिए कितना सुन रहेगा यही बता दो बस देखिये हमारी तरफ से हमने पूरी कोसिस किया कि आपको पूरा कंसेप्ट पूरा निचोड बता दू लेकिन जो लोग नहीं समझना चाहते उनके बगवानी मालिक है जिन लोगों को अपने दिल में यह बसा के रखें मुझे सब आता है सब आता है वही फेलोते है इंसान को कभी यह नहीं सोचना चाहिए कि मुझे सब आता है जिसने कहा मुझे सब आता है उसे कुछ नहीं आता है मुझे कुछ नहीं आता है ममता साकेत गलत है नेहा बर्मा ठीक है नेहा जी बहुत अच्छे लग तो रहा कि आपका सही है राधा देवी ठीक है मैंने यह पूछा कि एक किलो मीटर में कितना मिली मीटर मिली मीटर जो है सबसे छोटी काई होती है अगर मैं आपको थोड़ा सा बताऊं पता नहीं दिखाएगा कि नहीं इस जूम कर दूं तो पता नहीं कहां तक जायागा भगवान जाने जूम की बजाय गडबड हो रहा है देखे इसमें बहुत सारे आप लोग के पास पत्री होगी आप देख लीजेगा मैं थोड़ा सा बता देता हूं उसके बाद बंद करेंगे इसमें देखे बड़ी बड़ी वो सब आलग ही काई है ठीक है फिट और ग्रडव यह आपने सुना होगा कुछ चीज़ों को नापने के लिए लोग फिट में यूज करते हें इंच में यूज करते हैं तो यह बहुत बड़ी कहानी है सब आलग जाती पर जाती के हैं बाकि काम एक है सबका मीटर में भी हम कोई चीज नापते ही लेकिन आलग-अलग वस्तुओं का आलग-अलग-अलग मतलब सिस्टम में बताएंगे बाद में तो इसमें चोटा-चोटा होता हो ता वह सेंटिमीटर होता है ठीक है बाकी इसमें जो एकदम 0 और 1 के बीच में जितने छोटे-छोटे लाइन है ना 0 और 1 वो ML है ठीक है क्या है मिली मीटर है ML वही है मिली मीटर का मतलब एकदम रत्ती भर बार बराबर जगह होती बस ML का मतलब ही जान लो ठीक है तो यही यमेल है एकदम छुटका वाला समझ रहे ना आप लोग मैंने कुछ जादा जूम कर दिया लग रहा है हाँ तो मैं फिल हाल के लिए आपको बता दूँ जो बताने वाला था बाकी बाते हैं हो गई पूरी हाँ तो मैं यह बता रहा था देखिए यहां से गिनना सुरू करेंगे वन टू यह थ्री यह फोर यह फाइब यह सिक्स छे जीरो रहेगा छे जीरो रहेगा पांच जीरो में एक लाख होता यानि दफ लाख क्या कहेंगे दफ लाख हम कह सकते हैं कि एक किलो मीटर में दफ लाख एमेल या फिर हम ऐसे भी कह सकते हैं एक किलो मीटर में वन मिलियन एमेल आप जानते हो कि नहीं दफ लाख को एक मिलियन कहा जाता है international number system में मैं ने पढ़ाया है रआ नहीं इंडियन और international number system के पढ़ाया नधे पढ़ाया है न ट practical गर कर पढ़ाया दो कर पढ़ाया दे दम पे लगी हाथ सब दो unto ये मैं के लिखा न कि इसे इंडियन number पर सिस्टम में लिखेंगे तो कितना जीरो लगेगा वन जीरो जीरो के बाद मैंने के लगाया है तो यह वास्तों में है क्या बताए योगेन सिंग यह कलास सब्ता में तीन दिन होती यूटूब पे सोमवार मंगलवार बुद्वार तीन दिन रेगुलर होती है मंडे टूजडे और बेड़नेस डे को बाकी तीन दिन रिवीजन चलता है ठीक है होती तो हर दिन छवो दिन है सातो दिन लेकिन रेगुलर तीन दिन पढ़ाया जाता है तीन दिन रिवीजन होता है तो सोमवार-मंगलवार और बुद्वार को नए कलास चलती है नेहा बर्मा का गलत है गोबिंदे यादो का सही है और नरेष ठीक है कोशिष तो आप लोग करी रहे रह fax अच्छा है इसलिए कहते हैं हमेंसा अच्छा काम करिये नाम होगा तो साथियों आज की क्लास यहीं तक यहीं पर खतम करेंगे